नमस्कार दोस्तों मैं विजितिवारी स्वागते आपका अमारे यूटूब चैनल दा बुक सुसाइटी में जहां हम आजी किलास में एक और किताब के शंक्रा शुकरने जा रहे हैं इस चैप्टर को पंड़ने के बाद जो आपको पता चलेगा वो यह पता चलेगा कि प्राक इतिहास से आप क्या समझते हो और अगर आपको प्राक इतिहास के बारे में जानना है तो हम किन-किन विधियों का प्रयोग करेंगे किस प्रकार से जो हमारे पूरा तात्विद हैं जो आर्केलोजिस्ट हैं वो किस प्रकार से प्राक इतिहास के बारे में हमें बताते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हिस्ट्री के स्ट्रेंट होने के नाते यह किताब बहुत ज़्याद आरोचक है जहां हमारे मन में यह प्रशन होना चाहिए कि जह हम यह बात करते हैं कि मा चीज इतनी पुरानी हैं तो उसके बारे में पता कैसे करते हैं ये कि ये चीज इतनी पुरानी हैं तो उससे पहले सबसे पहले चैप्टर में बताए जाएगा प्राक इतिहास क्या है देखो प्राक इतिहास उस इतिहास को कहते है प्रिये इंग्रिश में इसे प्रिये उस टाइम को बोलते है जब मनुश्य का अस्तित था लेकिन मनुश्य को लिखना नहीं आता होगा शायद ऐसा कहते है कि लेखन कला का विकास नहीं हुआ था लिखी दस्ताभे नहीं मिले थे तो हमें पत्थरों से, औजारों से, मनुष्ट जिन को फाउं में रहता था, उन से, उनके कंकालों से, ये पता चलता है कि हाँ यहाँ पर कभी मनुष्ट रहता होएगा, यानि कि प्राक इतिहास, उस इतिहास के बारे हमें बता रहा है, जहाँ पर मनुष्ट तो है, मनुष् में ये लोग रहते थे ऐसा कुछ नहीं पता में तो प्राक्ते इतिहासिक काल या प्राक इतिहास उस समय को कहते हैं जो हमें पुराने समय की और ले आ रहा है पुरातन काल की और ले आ रहा है जहां पर लेखन करा नहीं है लिखित दस्तवेज से हमें कोई लेना देना नहीं ह इतिहास के 추ुरुआद में अगर हम मनुष्ट की बात करें तो यह माना जाता typically हम से 20,000,000 बीपी बले जाता है वहाई हम युड़ोप और एशया की बात करें तो हम बहुँ 8 वहाईं हे लग बहुंत चाल पहले। पहले में भी वहाँ पर मूलनिवासी आयोंगे ऐसा किताबे कहती हैं तो लिखित दस्तावेजों के उद्भाव से पहले जो मानव का इतिहास है उस समय को दर्शाने के लिए एक फ्रेंच पूरा तात्वी थे एक फ्रेंच आर्केलोजिस्ट थे जिनका नाम था पॉल्टर्नल जो यह पॉल्टर्नल थे इन्होंने 1833 में किताब लिखी पैरियोड एंटि हिस्टॉरिक तो जो यह पैरियोड एंटि हिस्टॉरिक किताब है इसमें इन्होंने एक word यूज किया और यहीं से एक word आया क्या प्राक इतिहास तो प्राक इतिहास सब्द की उत्पत्ति कहां से हुई है 1833 में एक archaeologist है जिनका नाम क्या है पाल तॉर्नल ये किताब लिखेंगे period anti-historic और इसी किताब में प्राक इतिहास शब्द के बारे में पहली बार बात की जाएगी तो फ्रेंज शब्दा वली में प्राक इतिहास का सबसे पहली बार प्रयोग 1851 में डैनिल विल्सन ने अपनी किताब the archaeology and prehistoric annals of Scotland में भी किया था तो प्राक इतिहास शब्द का फिर एकदम से challenge शुरू हुआ यानि कि सबसे पहले उत्पत्ती 1833 में हो रही है यूज इसका 1851 में हो रहा है और फिर दीदरे करके history की एक वक्या बन जाती है क्या प्राक इतिहास जहांबर प्राक इतिहास उस समय के बारे में बता रहा है जहांपर मनुष्ट की संस्किती है मानव का इतिहास है बट कोई भी लिखित दस्तावेज नहीं है इसे रख सकते हो या फिर अगर आपके पास book है तो आप book अपने सामने खोल कर उसे highlight कर सकते हो आगे बूल रहा है कि अगर हम प्राक इतिहास के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें बहुत सारे विशेशग्यों की जरूत पड़ेगी जैसे भूगर्व शास्त्रियों की भूगर्व शास्त्री वे विग्यानिक होते हैं जो धर्ती को बनाने वाले ठोस और तरल पदारतों का अध्यन करते हैं उनके बारे में जो अध्यन करते हैं वो लोग क्या कहलाते हैं भूगर्व शास्त्री तो इनकी भी जरूत पड़ते हैं अगर हमें प्राक इतिहास के बारे में जानना है ये भी अपना योगदान देते हैं इसी प्रकार से जीवाश्म विग्यानिक होते हैं जो जीवाश्म का अध्यन करते हैं उन विग्यानिकों को जीवाश्म विग्यानिक कहते हैं तो प्राक इतिहास फिलाल लिखित दस्तावेश से पहले होने वाले मनुश्री के सांस्किति विकास का काल है जो कि हमें लगबग आज से 26 लाग साल पीछे ले आता है average तो लिखित record नहीं है तो हमें history के बारे में कैसे बदा चलेगा तो मनुष्ण की जो शिल पाकरतिया थी यानि कि मनुष्ण ने जो पत्थर के औजार बनाई होईंगे वो जिन गुफा में रहता होगा जो उसके अस्थी पंजर है इन सब अगर आप से कोई पूछे प्राक इतिहास क्या है तो आप इसे बताने में सक्षम है एक वर्ड और आएगा यहां पर आदितिहास जो यह मैंने ग्रीन कलर सा हाइलाइट किया है तो जो आदितिहास होता है इसे बोलते हैं इंग्लिश में proto-history तो देखो pre-history से एकदम से आ लिखी दस्तावेज हैं लेकिन लिखी दस्तावेज से जश्ट पहले जो संस्कृतियां रही होगी क्योंकि एकदम से तो उच्छाल मारके नीचे लेगे में चीज़े धीदरे सीखी होगी तो बिलकुल लाश्ट टाइम वाली संस्कृति रही होगी उसके लिए वर्ड यू अगर आपको प्राक इतियास नीच की प्रिश्ट्री के बारे में जानना है तो सबसे पहले आपको आर्चेलोजी का अध्यन करना पड़ेगा जिसे इंदियें बोलते हैं पूरा तत्विज्ञान और दूसरा आपको मानव विज्ञान का अध्यन करना पड़ेगा तो जब आप सबसे पहले किताब में पुरा तत्विज्ञान यान की आर्केलोजी के बारे में बताया जाएगा तो जह हम आर्केलोजी की बारे में बताया जाएगा तो जह हम आर्केलोजी की बात करते हैं तो हमारे मन में यह आना चाहिए कि एक आर्केलोजिस्ट करता है एक आर्केलो अपर खुदाई हो रही है तो इसके बारे में हमें कैसे इसके में कौन लोग काम करते हैं जो लोग काम करते हैं वो कहलाते हैं पूरतत विज्ञानी यानिके आर्केलोजिस्ट तो आर्केलोजी रिसर्च का वह छेतर हैं पूरतत विज्ञान अनुसंधान का वह छेतर हैं जो भौतिक अवशेशों का अध्यन करता है, भौतिक अवशेशों मैंने जो बताया आपको खुदाय के दुरान जो समान मिल रहे हैं, और उसके सहारे वो अतीत के ज्ञान हमें उपलप्त करवा रहा है, तो प्राक इतिहास की अध्यन की सबसे पुरानी जो जड़े हैं, वो वहां से हमें पता चली थी, इसी प्रकार से जो मानवतावाद है, जो कि मैंने आपको बताया है, पूरा तत्विज्ञान के बारे में जानना है, प्राक इतिहास के बारे में जानना है, तो आर्केलोजी के बारे में पता होना अची है, और मानविज्ञान के बारे में पता ह होना चाहिए तो जब आप रोम की हिष्ट्री पढ़ते हो यूरोप की हिष्ट्री पढ़ते हो तो वहाँ पर मानवतावार्द सब बड़े पैमाने पर 14-15 सेंचुरी में यूज किया जा रहा था जिसे हम आगे और चैप्टर में बहुत ध्यान से पढ़ेंगे तो जब हमें पूरा तत्त्त के वारे में जानना है, पूरा तत्त के माध्यम से मनुष के अतीत के वारे में जानना है तो हमें बहुत सारी विधियों का प्रेयोग करना पड़ता है For example, यहाँ पर लिखा हुआ है कि हमें प्रारंबिक किसानोदार उपयोग में किये जाने वाले मिर्दभांट के टुकड़े मिलते हैं जब कि इस छेती के खुदाई हो रही है तो पत्थर के अंगणद दुनिया भर के अवशेश मिलते हैं जो हजारों लाक साल पुराने हो सकते हैं त्टू-वी हड्या मिलते हैं लकड़ी के अवशेश मिलते हैं बुनेवे वस्त्र मिलते हैं जैसे कि आप यहाँ पर इस फिगर में देख सकते हो कि कितने सारे यह यह स्टोन एज के जो हैं टूल्ज थे वह हैं या फिर यहाँ पर आप देख सकते हो प्राक इतिहासिक गुफा की एक चितरकारी है लॉसकॉस फ्रांस में तो फ्रांस में यह जगह थी जहाँ पर यह आप देख सकते हो पशो की आकर्ती बनी हुई है तो इन सब चीजों से हमें प्राक इतिहास के वारे में पता चलता है इस समसे संबंदी जो शिर्पा करती हैं वो features कहलाती हैं तो history के अंतर कभी यह word आये features कहा हैं तो आप ध्यान रखना features वह शिर्पा करती हैं वह समान है जो पूरा ताति इस थलो के बारे में हमें बहुत जादा जानकारी दे रहे हैं इसमें मिट्टी के धब्बे हो सकते हैं इसमे दarna तो हैं मिट्टी के धब्ब्बे हैं और क्या है उससे पता चलता है कि हापर कच्रे का धेर लगता था या भंड़ार के गड्डे ते या कोई बड़ी संगरचना बनी होईती हैं या फिर कैसा था इसके लावा जाता है तो पूरा तात्विद बहुत सारी विदियों का प्रयोग करते हैं अएसे में यहां पर एक box दिया गया है कि अगर पूरा तात्विद के ही पर खोज कर रहे हैं तो वो कैसे कैसे करेंगे ठीकिया डेंडें तो हडपा वर पहले सी रिसर्च हो चुगी है तो आज कल के जो पुरा तात्विद है यह उस जगह पर जाएंगे और नई-नई खोच करेंगे लेकिन किसी नई जगह की खोच होगी तो सबसे पहलो उस एरिया को टार्गेट करेंगे कि यहां पर कुछ हो सकता है फिर क्या करें यानि कि पूरे तरीके से खुदाई होगी खुदाई भी दो प्रकार की होगी एक लंगवत खुदाई होगी यानि कि जमीन के नीचे परत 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 उठाई जाएंगी और एक खुदाई होगी सीधी यानि कि दूर तक जाएगी और इससे हमाँ बचले लगा यह स पिर उस जगह पर कैसे खुदाईया करते हैं किस प्रकार से वहां पर और लोग का योगदान होता है और आखिर ये फिर कैसे किसी एरिया को टार्गेट करते हैं तो इसके लिए देखो बहुत सारी टेकनलोजी का यूज किया जाता है उन में से कुछ टेकनलोजी का हमारे यह पर बताए गया है जैसे सबसे पहले हें ह्वाई फोटोग्राफी ह्वाई फोटोग्राफी में क्या होता है इस पदिती में हवाई जहाज है या फिर गरम हवा वाले गुबार रहे हैं या फिर ड्रोन है यह किसी इलाके तो जंगलों की तुलला में जो खुलेवे जगए हैं, वहाँ पर जो फोटोग्राफिय होती है, तो इसके बारे में हमें बहुत अच्छे से जानकारी मिल सकते है क्योंकि जंगलों में तो पेड़ पहुत है जाएंगे तो जमीन की सता के बारे में नहीं पता चल पाएगा तो यानि कि जो पूरा शास्त्री है वो सबसे पहले किस चीज का यूज करते हैं हवाई फोटोग्राफ हेगा और इसके लिए हवाई जाजों का यूज होता है आज के टाइम पे गरह होआले वाले गुबारों का यूज होता है या ड्रोन से भी किसी इलाके का चेत लिया दा सकता है यानि कि पहले के मुकाबले आज पूरा ताती उते पास जादा टेक्नलोजी है और वो जादे जादा खोज कर सकते हैं दूसरा तरीका है अंतर जलिया अनुवेशन या समुद्री पूरा शास्त्र इसमें क्या होता है जल के अंदर आपको बता है कई बार जहाज डूब जाते हैं या अंदर glaciers है या कुछ अंदर ज्वारा मुखेश चटाने हैं तो इन सब के बारे हमें कैसे पता चलता है तो इसके लिए हम समुद्री पूरा शास्तर का साहर लेते हैं इस पदती में क्या होता है समुन्द्र या मीठे पानी के नीचे जो पुरा अवशेश है या जल में डूबी हुई चीजे है जल में डूबी हुई सब्वेता है उनके बारे में पता चलता है या कोई जहाज डूब गया है तो उसके मलवे के बारे में पता चलता है इसमें क्या होता है इसे 1943 में चुम्बक्य सर्वेक्छन यानि कि मैगने टोमैटरी से कहते हैं इसमें क्या होता इसमें यह देखा जाता है कि अतीर की जो मानवे गतिविद्या थी उसको पहचानने में यह यंत्रह सहाथा करता है जैसे कि आप इस चित्रह आप चित्र भी देख सकते हो इसमें हम क्या करते हैं जो मिट्टी है हमारी इसके लावा जो रॉक से चटाने हैं इनके अंदर ना चुम्बक्य गुण होते हैं तो इनके चुम्बक्य गुण की वज़े से ही हमें उन इस्थानों के परिवर्तन के वारे पता चल पाता हैं इस इसी प्रकार से मृथा का रसानी विश्लेशन, देखो मिट्टी में बहुंस सारी तत्व होते हैं, फोस्पेट होता है, पॉटेश्यम होता है, एंड सोमौत ρी में, तो ऐसे में हर मिट्टी में अलग-लग तत्व होते हैं, अब किसी मिट्टी में ज Services हैं, मिट्टी में कमel Delores क यूज करते हैं जो ये देखता है कि मिट्टी में प्रतिरोधी छंता कहां तक है इससे हमें ये भी पदा चलता है कि कहां पर घर की नीव तक हो सकती है और कहां पर घर हो सकते हैं इसी प्रकार से भूकम पर पदिती का भी यूज के जाता है जिसमें से बहुत सारी तरंगे नि मनित खोज के लिए जिसमें हवाई फोटोग्राफी अंतर जली अनिवेशन चुंबकी सरवेक्षन और इसके साई साथ मिर्दा का रसाइनिक विसलेशन उप मिर्दा में असंगती की पैचान ये सब कुछ तक्नीके क्या हैं मुख्य हैं तो यहां से चैप्टर का एक पार्ड खतम होता है और कोश्टन यहां पर शुरू है कि प्राक इतियास के बारे में बताओ प्राक इतियास और आदियास के अंदर क्या अंतर है शिल्प करती क्या होती है पुरा तात्विक शोध के चरण बताओ जो मैंने बॉक्स में बताए थे आपको और पुरा शास्त्री किसी स्थल पर मानो बसाओं के प्रमाण हैं इसके लिए कौन-कौन सी पदिती का इस्तिमाल करते हैं तो सारी पदिती के बारे में इसमें थोड़ा-थोड़ा आपको लिग देना है आई होट तो चीज आपको समय रहे होंगे कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जिरूप में बताईए इसके लिए कौन-कौन सी पदितीयों का प्रियोग करते हैं